नमस्कार जी केपिटल में आपका स्वागत है। उनों को बहुत बड़ी राहत हो सकती है और ये न्यूज बहुत बड़ी राहत देने वाली है। बनाता है तो दूसरी तरफ Mercedes, BMW या Audi जैसी बड़ी कार कमपनी और बड़े कार के सिग्मेंट के लिए भी ये अटो एंसिलरी बनाता है। इस कमपनी की अगर फैक्टरी की बात करें तो भारत में तो है ही चाइना में इसकी बहुत साड़ी फैक्टरी है। इसकी योरोप में फैक्ट्री है और इसकी इभन अमेरिका में भी फैक्ट्री है तो इस कमपनी के दुआरा जो बनाये गए साजो समान है इनकी लगभग साड़ी बड़ी कमपनिया इस्तिमाल करती है जैसा कि आपको पता है कि पीछे कोरोना के कहर से पूरे योरोप, अमेरिक चाइना हर जगा डिश्टर्ब हो गया था तो इनके भी साड़े प्लांट अल्मोस्ट बंध हो गये थे और उसका जो असर था वो इनके सेरों के प्राइस पर भी क्लियर दिख रहा था क्योंकि एकदम से 45-50 रुपे के आसपास तक इनके सेरों की कीमत आ गई थी तो न्यू पिछले ट्रेडिंग सेशन था ठाड़ा अप्रेल का तो उस दिन इसने 6.50 percent का return दिया पिष़ले हptे की अगर बात करें तो इसने 31.18% का return दिया है और पिष़ले एक मुहिने की बात करें तो लगभग 41% का return दिया है तो इसमें चमतकैरिक सुधार का लक्षन देख रहा है कि इसमें कुछ सुधार हो रहा है तो इसमें जो forecaster है, forecaster क्या कर रहे हैं, forecaster 60% forecaster कर रहे हैं कि इसे खड़िदना चाहिए और इसकी जो holding की pattern है, holding की pattern अगर देखें तो इसमें promoters का 62% के आज़ पास share है mutual fund इसमें 11% के आज़ पास अपना share रखते हैं और DII लगभग 13% और FII लगभग 15% तो पुल मिलाकर हम यह कहेंगे, इनकी जो share holding pattern है वो ठीक ठाक है अब बात करेंगे कि एक साल में इसकी स्थिति क्या है, तो एक साल में इसकी स्थिति यह है कि यह 43% से ज़्यादा नीचे है पांच सालों में इसकी स्थिति क्या है तो पांच सालों में भी लगवग 44% नीचे है और ये क्यों है कैसे है इसको और थोड़ा सा आगे जब बढ़ें तो वहां आप देखेंगे इसको चार्ट पर अगर ठीक से देखा जाए तो चार्ट पर आप ये देखेंगे कि पीछे डेट था 24 मार्च 24 मार्च को ये लोग बना रहा था 48 रुपे 65 पैसे का अब 48 रुपे 65 पैसे से अगर पिछले ट्रेडिंग सेशन आठाड़ा तारीक की जो हाई है वो लगभग 89.65 रुपेस की है तो ये लगभग 78 से 80 परसेंट की जंप मनी जाएगी इतनी बड़ी जंप के पीछे क्या निउज है क्या खुसखबरी है वो हम आप से सेर करेंगे मुश्किल से 15 ट्रेडिंग सेशन बीते हैं अगर किसी ने इन्वेस्टमेंट कर रखी है 24 अपरील को तो मुश्किल से 13 ट्रेडिंग सेशन या 14 ट्रेडिंग सेशन बीते हैं तब तक उसका पैसा लगभग 80 परसेंट बर चुका है तो ऐसी कमपनी है तो मदरसन सुमी का जो फंडमेंटल है वो बहुत जबरदस्त है चुकि आटो सेक्टर में ही पूरी निरासा का महौल है इस वज़े से मदरसन सुमी का पोजिशन डाउन लग रहा है और अगर बोलें और इसके फ्यूचर के बारे में बोलें तो जिसका भ जब तक ऑटो सेक्टर के मंदी का दौर खतम नहीं होता है तब तक किसी भी कमपनी में जैसे सब़ी बड़ी कंपनीों में प्रोब्लम है वैसे इस कंपनी में भी प्रोबलम बनी रहेगी तो जो इन्वेस्टर है वो उनको एक सलाह है यहां पर हम देना चाहेंगे कि यहां पर जो 50 देज का है accord का कीम région होड़ा है 87 डुपे 15-16 पैसे तो यहां पिये मार्केट में जब 89.65 तक गया था। तो केंडी यहां बन रहा है वह बन रहा है वह भोन रहा है दोजी केंडी वह सो कर रही है कि मार्केट अब यहां इसका उपर जाएगा कि नीचे जाएगा यह तो अगला आने वाला ट्रेडिंग सेशन बताएगा तो इसमें अगर आप invested हैं तो आपके लिए एक शुजाव यह है कि 50 days का जो यह में है 86 रुपे या 87 रुपे का तो इसके आज पास से तो यह नीचे आ चुका है तो आप इंतजार करें अगर इसको ब्रेक करके उपर जैसे निकलता है तो आप अपनी यह 50 days की जो यह में है उसको अपने stop loss के लेवल पर भाके रख लें और अगर वहां से उपर की और जाता है तो 100 days की जो यह में आएगी और उसको पार करेगा जो 101 रुपे के आसपास है 100 days की यह में तो वहां अगर यह पार करता है तो फिर आप अपने stop loss को shift करके 100 रुपे के उपर लगा देंगे लेकिन फिलहाल जो 86, 87 रुपीज है उसको अगर कल ब्रेक करता हुए अगले session में अगर अगले session में यह price को ब्रेक करता हुए दिखता है तो आप अपने stop loss को 87 पर रखें और अगर नीचे की और आना शुरू करता है तो इसे exit कर लें और फिर काफी जब नीचे आता है या कम से कम 10-20% नीचे आता है तो वहां आप इसमें entry दे सकता है आप यह चीज़ और यहां पे गौर करेंगे कि जो पीछे इनकी meeting हुई थी बोड की और इस बोड में जो नेजने लिए गये थे तो उस नेजने के आधार पर एक ही दिन में 15% का जंप है जो इनकी जो ट्रेडिंग सेशन थी 15 की और 16 की और यह दो दिनों में इनके जो जंप है वो जबर्दस्त आपको देखना है में मिलना है एवन अठाड़ को भी जो इनकी business trading जो हुई है व वो यह बताया है कि कोरोना वाइरस और पैंडेमिक से निवटने के लिए हम लोगों ने एक 500 करोर रुपे को 500 करोर रुपे का फंड रेजिंग की approval दे रखी है यह फंड रेजिंग जो होंगे वो होंगे नन कनवर्टेबल डिवेंचर के रूप में जो 500 करोर रुपे जो र इनन कनवर्टेबल डिवेंचर जो होंगे वो 500 करोर के होंगे लिष्टेड भी होंगे सेक्योर भी होंगे तो इस परकार से यह इन्होंने अपना कम्मिकेशन किया है बी एसी को आपको पता है कि कोई भी कमपणी जो लिष्टेड है अगर उसके आहां कोई भी निर्ने होता होती है कोई मीटिंग होती है उसको अपने एक्स्चेंज को इन्फर्म करना होता है वही इन्फर्मेशन इनोंने बी एसी को किया हुआ है तो यह तो रही पहली निउज वैसे मनी कंट्रोल ने इस सेम निउज को जो छापा है उसमें एक हजार करोर रुपे के रेजिंग की बात कर रहा है तो हो सकता है कि इसमें एक अंदर की जो बात हो कि कमपनी तो 1000 करोर रुपे रेज करने जा रही हो लेकिन फिलहाल 500 करोर रेज करने का इंफर्मेशन बीएशी को दिया हो नेक्स्ट 500 करोर की जब फंड रेजिंग करेंगे तो फिर से कम्मुनिकेशन बी एसी को देंगे ऐसी पर स्थिति भी बन सकती है अग दूसरी न्यूज क्या है कि कम्पनी दूसरी जो कम्मुनिकेशन दी है वो है कि उनके चीन में इस्थित जो कोरोना से प्रभावित टोटल प्लांट थे वो प्लांट अब खुल गए है तो वहाँ पे जो कारोबार की इस्थिती है जो प्रोडक्शन की इस्थिती है वो COVID-19 में तो बंद था लेकिन COVID-19 से पहले की जो इस्थिती थी उस इस्थिती में प्लांट आ गई है और फूल फ पनी के फाइनेंसियल जो दिक्कते हैं उससे दूर करने के लिए बोड का एक हजार करोड या 500 करोड के फंड रेजिंग के स्विक्रती का मिल जाना तो यह दोनों न्यूज के चलते आपने देखा कि कैसी जवरदस्त रिकभरी रही पीछे दो तीन ट्रेडिंग सेसनों में और आगे इसके कारोबार की स्थिति को देखने के लिए हम NSE की वेबसाइट पर चलते हैं तो आप यह देखेंगे कि पिछले जो ट्रेडिंग सेसन की स्टार्ट हुई थी उसमें ओपन हुआ था 87 रूपे पर इसने लो बनाया था 81 रूपे 50 पैसे का लेकिन फाइनली क्लो उपर आउटब्रेक करके निकलेगी या नीचे की ओर रिवर्सल करेगी यह कुछ पता चलना मुश्किल है जैसा कि हमने पहले ही आपको चार्ट को देख करके बताया अब इसके कारोबार के स्थिति और इसके ट्रेड़ेड भोलियूम के स्थिति देखें तो जो क्वांटि दिलिवरी का पर्सेंट जो हो थोड़ी निरासा जनक है इसलिए जो पीछे हमने डोजी के अंजल बताया था तो हो सकता है कि यहां से जो इन्वेस्टर है उनको यह लग रहा हो कि प्राइस कमबैक हो सकता है तो उन्होंने अपनी एस्टापलस वगर वहां पे लगा करके औ हमारी इंफर्मेशन अच्छी लगी तो लाइक करें सेयर करें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन बटन दवाना ना भूलें ताकि यह वीडियो सबसे पहले आप तक पहुचे जय हिंद जय भारत